नमस्कार दोस्तों, मैं सुनील शर्मा आपका raksham tech में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि कैसे हम अपने cctv camera का backup अपने laptop से ले सकते हैं। सबसे पहले तो फ्रेंड्स, आप जिस भी कंपनी का DVR यूज़ कर रहे हैं उस DVR का सॉफ्टवेयर आपके laptop या आपके pc में होना चाहिए। जैसे फ्रेंड्स, मेरे पास यहाँ पर N V M S one thousand है जो कि T V T C C T V camera के लिए यूज किया जाता है। फ्रेंड्स, इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आप भी इजीली अपने cctv camera की फुटेज को अपने laptop में ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें कंट्रोल पैनल में जाना है, वहाँ से हमें अपने डिवाइस का ऑनलाइन स्टेटस जो है चेक करना है। उसके बाद में हमें लाइव cctv camera अपने चेक करने हैं। फ्रेंड्स, हमें उसके बाद वापस कंट्रोल पैनल में आना है एंड आप यहाँ पे देख सकते हैं सेकंड ऑप्शन है रिकॉर्ड एंड प्लेबैक। इसमें आपको जो है backup रिकॉर्ड का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आप क्लिक कर दीजिए तो इस तरह का एक फोल्डर आपकी डिस्प्ले पर आ जाएगा। फोल्डर में फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमें start time and end time का जो है ऑप्शन दिया गया है। यहाँ से हम जिस भी डेट की हमें recording चाहिए वो डेट फिलअप करके और टाइम फिलअप करके अपनी जो backup है cctv कैमरे का वो ले सकते हैं। अगर आपको नहीं पता कि आपको recording कौन सी चाहिए तो आप पहले प्लेबैक में जा कर के आप अपनी फुटेज चेक कर लीजिए कि आपको किस टाइम से किस टाइम की recording चाहिए। तो यहाँ पे प्लेबैक का भी ऑप्शन है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। तो फ्रेंड्स, जैसे मुझे यहाँ पे 21 तारीख की recording चाहिए तो मैं कैलेंडर को जो है सिलेक्ट करके 21 तारीख जो है यहाँ पे मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर ली है। फिर उसके बाद में फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे टाइम जो है फिल कर दिया है। फॉर एग्जांपल के तौर पे ये टाइम मैंने फिल किया है फ्रेंड्स 21/12/2021 से लेकर के बारह बजकर बारह बजकर पंद्रह मिनट का मैंने यहाँ पे टाइम जो है फिल कर दिया है। डेट एंड टाइम सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स हमें camera जो है सिलेक्ट करना है। जैसे मैंने यहाँ पे एक नंबर camera को जो है सिलेक्ट किया है। उसके बाद में फ्रेंड्स हमें करना है रिकॉर्ड सर्च पे क्लिक करना है। जैसे ही हम रिकॉर्ड सर्च पे क्लिक करेंगे तो जो हमारी cctv footage है वो हमारे जो है नीचे जो है शो कर रही है। आप देख सकते हैं एक ग्रीन कलर का जो है यहाँ पे एक ब्लॉक आ, आप देख सकते हैं डिस्प्ले पर, जो मैं ये कर्सर घुमा रहा हूँ उसके ऊपर, तो इस तरह का एक ब्लॉक आपके पास आ जाएगा।
फ्रेंड्स, उसके बाद में आपने डाउनलोड पे क्लिक करना है और ब्राउज़ पे क्लिक करके आप वो फोल्डर सेलेक्ट कर सकते हैं जिस भी फोल्डर में आप ये backup रखना चाहते हैं। अगर आपके पास कोई फोल्डर ना हो तो आप यहाँ से एक नया फोल्डर बना सकते हैं, उसका भी आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। ओके फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने यहाँ पे backup को ही सिलेक्ट किया है और इसे ओके कर दिया है। तो फ्रेंड्स, मेरा जो backup है वो backup जो है cctv camera का मेरे backup नाम के एक फ़ोल्डर में जो है चला गया है। फ्रेंड्स, हमारे वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। cctv से रिलेटेड या फिर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी आपके पास क्वेश्चन है, कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। We will definitely reply to you as soon as possible. Friends, अब हम चेकआउट कर लेते हैं कि हमारे जो laptop में backup का फोल्डर है जिसमें कि हमने अपने cctv footage को जो है ट्रांसफ़र किया है, उसमें ये फुटेज आई भी है या नहीं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक फ़ाइल है, इस फाइल को मैं रन करता हूँ, आप डिस्प्ले पे देख भी सकते हैं। Thanks for watching friends.